सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाईए और इसे दुबाने के तुरंद बाद ही बेल आइकन के बटन को दबाईए ताकि आने वाले नए वीडियोस के अपडेट्स अपको रेगुलरली मिलती रहे दोस्तो सुर्यदेव कल्यूक के सक्से देवता है इसलिए इनकी पुजा करने और इने चल चड़ाने का खास महत्व होता है सुर्यदेव की पुजा किस तरह करनी चाहिए और इससे क्या क्या अलाब मिलते हैं इसकी जानकारी कई धर्म करंथों में पाई जाती है आज हम आपको इसी के बारे में बताने जा रहे हैं अगनी पुराण के अनुसार गायत्री मंद का जब करते हुए सुरे देव की उपासन करने और उन्हें जल जड़ाने पर बेप्रसंद होते हैं और भक्त को मन चाहा फल प्रदान करते हैं रुगवेद के अनुसार सुरे देव में पापों से मुक्ति दिलाने रुगों का नास करने आयू और सुख में वृत्ति करने और गरेबी दूर करने की अपार शक्ती है या जुरुवेद के अनुसार सुरे देव की आराधना इसलिए की जानी चाहिए कि वह मानव मात्र के सभी कामों के साक्सी है और उनसे हमारा कोई भी काम या वहवार छुपा हुआ नहीं है ब्रह्म पुरान के अनुसार सुर्यदेव सर्वस्रेष्ट देवता है इनकी उपासना करने वाले भक्त जो भी सामगरी इन्हें अर्पित करते हैं सुर्यदेव उसे लाख गुना करके लोटाते हैं सकंद पुरान के अनुसार सुर्यदेव को जल चड़ाए बीना बोजन करना पाप कर्म के समान माना जाता है सुर्यप्लनिशाद के अनुसार सभी देवता गंदर्व और रुशी सुर्य की केणों में वास करते हैं करने पर मनोवांचित फल मिलता है सुर्यदेव भक्त के सामने परकट होकर मनोकामना पूरी करते हैं सुर्यदेव की कुरुपा से मनुश्य के मानसिक, सारेरिक और सभी तरके पाप नस्ट हो जाते हैं